Students of UP Board के Last and Supplementary Reader, I am going to teach Story 1, The Inventor Who Kept His Promise, Second Part First Part में हमने देखा कि Edison ने कैसे silly experiment किया और उसका punishment उसकी मदर दुआरा कैसे दिया गया अब हम यहाँ पर Edison के दूसरे experiments की बात करते हैं, उनमें कुछ experiments बचकाने भी थे और कुछ समधारी से भरे हुए थे, लेकिन Edison के अंदर यह पता चला कि जानने की जिग्यासा बहुँच थी एक बार Edison अपनी मदर के साथ पॉल्ट्री फॉर्म में गए, पॉल्ट्री फॉर्म बे जगे होती है जहाँ पर मुर्गियां पाली जाती है और अंडो का वेबसाई किया जाता है, उन्होंने वहाँ पर एक मुर्गी को देखा जो अंडो पर बैठी हुई थी, Edison ने अपनी म हट से कुछ दिनों के बाद चूजे निकलते हैं, इस बात ने Edison को एक नया आइडिया दिया कि मैं अंडो पर क्यों नहीं बैठ सकता हूँ, अगले ही दिन सुबह में Edison एक दरजन अंडे खरीद लाए और वे अंडो के उपर बैठ गए इस उमीद से कि उनके चूजे निकले और प्रियोग सफल होगा, लेकिन ये प्रियोग सफल होना था ही नहीं और हुआ भी यही कि अंडे फूट गए और Edison जब अंडों के उपर बैठ है तो उनके शौट्स स्पॉल हो गए, गंदे हो गए, और दुवार ऐसे एक बार फिर Edison ने खूप करारी पिटाई खाई अप स्यासपद आये, लेकिन एक्ट्वली वो फनी नहीं थे, वे अपने एक्सपेरिमेंट्स में फेल हो गए, लेकिन उन्होंने उन से सीखा बहुत कुछ, उन्होंने देखा कि जो भी आज तक दो ने सोचा, वे आइडियाज उनके रॉंग थे, उनको एक्सपेरिमेंट्स करन एनकरेज करने के लिए कि और किताबे पढ़िये, उन्हें हर किताब पढ़ने पर 25 सेंट्स दिया करते थे, ये सेंट्स अमेरिकन करेंसी है, हमारे यहाँ पर इन्हें 25 पैसे कह सकते हैं, ही रेड वाइडली और उन्हेंने बहुत ज्यादा किताबे पढ़ी और जो भी पौकेट मनी जेब खरचा उनको मिलता था, वे सारा आए जेब खरचा किताबे पढ़ने पर लगा देते थे, उन्हें बहुत सारी किताबे खरीदी, और किताबे पढ़ते रहे 7 शाथ इसके अपने जेव खर्च से उन्होंने एक लैबोरेटरी छोटी सी बना लिए जिसमें वे एक्सपेरिमेंट क्या करते थे और किताबे पढ़ने के लिए और एक्सपेरिमेंट करने के लिए एडिसन की माताजी ने उनको बहुत ज्यादा एनकरेज और प्रुतसाहित किया। कुछ समय के बाद एडिसन को लगा कि अभी पैसों की और आवशकता है अगर उन्हें इन एक्सपेरिमेंट को जारी रखना है तो उनको बहुत सारी किताबे पढ़नी पढ़ेंगी और किताबे पैसों की आती हैं और पैसों की आवशकता है। जितनी किताबे घर पढ़ थी हैं वो सारी किताबे पढ़ी जा चुकी थी इसलिए अब वे कुछ और करना चाहते थे। जाते हैं तो शुरू में तो उनके मातापिता ने इस बात को सुईकार नहीं किया। लेकिन बात में वे राजी हो गए वे एगरी हो गए। जब एगरी इसलिए हो गए क्योंकि एडिसन ने काफी गुड रीजन्स अच्छी रीजन्स उनको दिये कि वे नौकरी क्यों करना चाते हैं ये बात उनके माता-पिता को अच्छी लग ये और उन्होंने काऊ थीक है जाओ कर सकते हो नौकरी अब एडिसन एक नियूस पेपर बॉइ बन गए नियूस पेपर ब्वऑड वो होता है जो नियूस पेपर को डिस्टिब्यूट करतो दोर या sell करता है किसी roadways में, किसी railways में अब वो क्या करते थे? उन्होंने ही newspapers को distribute करने का, sell करने का काम शुरू कर दिया train में और यह train Detroit तक जाया करती थी उन्होंने बहुत सारे newspapers बेचे newspapers के साथ साथ थोड़ी और earning बढ़ाने के लिए उन्होंने फल बेचे और पहली बार में उन्होंने दो डॉलर कमाए टू डॉलर्स ओन दा फर्स दे दो डॉलर लेकर के वे अपनी मदर के पास शाम को सपर टाइम में रात के खाने पर मादाजी के सामने उपर सुथ हुए और बोले हेमा एक डॉलर आप ले लिजे और हर रात मैं आपको एक डॉलर दिया करूँगा मैं जो भी कमाऊँगा उसमें से इस तरह से एडिसन ने अपनी मदर से एक वादा किया था कि मैं आपको हर रात एक डॉलर दूँगा और उन्होंने एक डॉलर हर रात जो भी कुछ कमाया से दे करके अपना वचन निभाया एडिसन की अगली घटनाएं उनके जीवन का आगे का परीचे हम जान पाएंगे पार्ड थर्ड स्टोरी वन नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स